नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकली स्पीकिंग पर और मैं हूँ आपके साथ प्रेड़ना क्या आप सुबह सवेरे पैदल सेर पर निकलते हैं? अगर नहीं तो जाना शुरू करतीजे आप सच में हरान रह जाएंगे कि सर्फ आधे घंटे की मॉर्निंग वॉक आपके अंदर तासगी भर देगी वही लंबे समय से चली आ रही बिमारी में भी मॉर्निंग वॉक के फायदे हासे होंगे इतना ही नहीं दोस्तो सुबह की सेर करने से आप अपने मूड को भी खुश्णुमा बना सकते हैं इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम आज इस वीडियो में आपको बता रहे हैं सुबह की नियमित सेर करने के कई फायदे तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखर सुबह की सेर जरूरी क्यों है दोस्तो सुबह की सेर करने से जीवन शैली से संबंधित कई गंभीर बिमारियों से पजा जा सकता है इसके अलावा सुबह सुबह गुन्ने के फायदे में मानसिक स्वास्त को बढ़ावा देना भी शामिल है वहीं देखा जाए तो सुबह की सेर बहतर स्वास्त के लिए आवशक शाररिक गतिवीधियों में इसे एक हो सकती है क्यूंकि चलने के लिए हमें किसी विशेश कौशन, जिम या उपकरण की आवशक्ता नहीं होती है वहीं सेर करना मध्युम से लेकर फुर्तीली शाररिक गतिवीधियों में शामिल है इस कारण सुबह की सेर नेंद की गुणवत्ता बढ़ाने के साथ या दाश्त और सोचने वसीखने की ख्षमता में भी सुधार कर सकती है इसके अलावा सुबह की सेर चिंता के लक्षणों को भी घटा सकती है ऐसे में बहतर स्वास्त को बनाए रखने के लिए सभी को सुबह की सेर को नियमित रूप से अपनाना चाहिए तो चली अब आपको बताते हैं कि किन शाररिक समस्याओं में सुबह सुबह घूमने के फाइदे हासिल किये जा सकते हैं मगर उसके साथ ही ये ध्यान रखना भी जरूरी है कि सुबह वॉक करने के फाइदे केवल आगे बताये जाने वाली समस्याओं में राहत होचा सकते हैं इसे उन समस्याओं का उपचार नहीं किया जा सकता किसी भी गंभीर बिमारी का इलाज डॉक्टरी परामर्श पर ही निर्भर करता है अनियंत्रित जीवन शैली और बढ़ती उम्र का एक नकारांत्मक प्रभाव गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं के रूप में देखने को मिल सकता है दरसल ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी समस्या है जिसमें हड्डियों का घनत को कम होने लगता है इस कारण हड्डियां पतली और कमजोर हो जाती हैं इस वज़य से हड्डियों में दर्भी होता है वहीं सिति अत्यधिक गंभीर होने पर हड्डियां आसानी से ढूल सकती हैं इसे में सबसे अधिक गूले, रीड और कलाई की हड्डियां प्रभावित होती हैं सुबह-सुबह घूमने के फाईदे हड्डियों के घनत पर कुबढ़ाने में मदद कर सकती हैं ऐसे में सुबह की सैर करना ओस्टियो पोरोनिया या ओस्टियो पोरोसिस की समस्या में सहायक हो सकता है। इस समय की सबसे बड़ी विमारियों में डिप्रेशन को गिना जाता है। से मूड डिसॉडर भी कहा जाता है क्योंकि इसके कारण व्यक्ति का मांसिक्स तर बदलता रहता है इसके रोगी के मन में उदासी हानी क्रोध या निराशा की भावनाय उत्पन्न हो सकती है जो रोज मर्रा के जीवन को भी प्रभावित कर सकती है वहीं समस्या को कम करने में भी किंग धन्यवाद